सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस brand new YouTube channel V for value में। आज हम लोग बात करने वाले हैं अपने प्लेलिस्ट की तीसरी video becoming a better investor के बारे में। सो, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आखिर हम कैसे किसी कंपनी के financial statements को चेक कर सकते हैं, साथ ही साथ ईयरली बेसिस पे और क्वार्टरली बेसिस पे उसकी ग्रोथ किस मुताबिक हो रही है, इस चीज़ को चेक कर सकते हैं। So without wasting any time let's start the video. So example के लिए मैंने आईटी कंपनी विप्रो लिमिटेड को लिया है, जिसके बारे में शायद आप जानते ही होंगे। तो मैं आपको इसके फाइनेंशियल्स को चेक करके दिखाता हूँ कि आप कैसे किसी कंपनी के फाइनेंशियल्स चेक कर सकते हैं। तो आपको सिंपली फाइनेंशियल पे जाना है और उसके इनकम पे जाना है। इनकम पे आप आपको दिखा रहा होगा, ये आपको दिखा रहा है एनुअली नॉर्मल व्यू, तो ये आपको नॉर्मल व्यू दिख रहा होगा हर कंपनी का। देन आप इसमें चेक कर सकते हैं इसका ईबीटा कितना है, तो ईबीटा में इसका क्या क्या खट रहा है। तो आप जैसे देख पा रहे होंगे रॉ मटेरियल्स में इसका इतना पैसा लग रहा है, जो भी इन्होंने रेवेन्यू कमाया उसमें ये माइनस करना होगा। फ्यूल एंड पावर कॉस्ट, तो ये इनका कोई खर्चा नहीं है क्योंकि आपको पता ही है आईटी सेक्टर है। तो इनका जो मेन खर्चा होता है आईटी सेक्टर वालों का, उनका होता है एम्प्लॉय कॉस्ट, क्योंकि आपको पता ही होगा जो भी आईटी फॉर्म में काम करता है उसकी सैलरी कितनी होती है। तो सबसे मेन जो कॉस्ट आता है वो एम्प्लॉय का कॉस्ट होता है। देन आता है सेलिंग एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस, तो इसका खर्चा हो गया। Then operating and other expenses इसका हो गया, तो ये इनका आ गया ईबीटा। फिर यहाँ पे आप चाहें तो इसको हटाने के बाद इसका भी देख सकते हैं, डिप्रिसिएशन को माइनस कर देंगे तो यहाँ पे आपका आ जाएगा प्रीबिट। देन आपका पीबीटी निकालने के लिए आधा जो भी इंटरेस्ट वगैरह इनको लग रहा है वो आपको पे करना पड़ता है। वो हटाने के बाद नेट इनकम, तो नेट इनकम निकालने के लिए सिंपली वो जो बचा हुआ इनकम है, मान लीजिए ये दस हज़ार करोड़, तो उसमें से इन्हें बस सिंपली टैक्स को माइनस करना है, जो इनकम बची वो इनकी आ गई है नेट इनकम। तो ये ईयरली बेसिस पे आपको दिखा रहा होगा। अब आपको देखिए न्यूमेरिकल नंबर हर किसी के बस की नहीं है समझना, तो आप इसे ग्रोथ के बेसिस पे भी कर सकते हैं, ग्रोथली बेसिस पे, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कितने परसेंट का उन्होंने ग्रोथ दिखाया है, कंपाउंडेड ग्रोथ दिखा रहा होता है ये। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे आपको ऐसे पता चल जाएगा कि कितने परसेंट का इन्होंने कंपाउंडेड ग्रोथ दिखाया है, कौन सा ईयर इनका ख़राब किया है कौन सा नहीं। आप चाहें तो इसको क्वार्टरली बेसिस पे भी कर सकते हैं, जहाँ ये एनुअल है आप उसे क्वार्टर करके देखिए, आपको फिर यहाँ पे क्वार्टर बेसिस पे आपको दिखाई देगा कि इन्होंने क्वार्टरली बेसिस पे कितने परसेंट का ग्रोथ दिखाया है। और आप चाहें तो इसको ग्रोथ का हटा के मार्जिन, मार्जिन व्यू भी आप चेक कर सकते हैं कि आपका जो नेट इनकम मार्जिन आ रहा है वो अभी 17% से 13% 14% हो गया। तो आप देख पा रहे होंगे जैसे पहले जहां ये बढ़ रहा था वो कम हो गया। अब आपको मान लीजिए इसे एनुअल बेसिस पे करते हैं मार्जिन चेक करने के लिए कि इनका कितना मार्जिन लग रहा है, तो ये देखिए एनुअल बेसिस पे इनका जो नेट मार्जिन है वो 14% था, 16% से 14%, देन 14% से 15% और अभी फिर से 16%। तो आप कह सकते हैं कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इन्होंने बढ़ाया है अपना नेट मार्जिन। तो इसको देखकर आप किसी भी कंपनी को जज कर सकते हैं कि उनका मेन खर्चा कहाँ पे जा रहा है, किस जगह पे उन्हें एरिया ऑफ इंप्रूवमेंट है आपके मुताबिक और क्या वो कंपनी इन फ्यूचर में और ज़्यादा ग्रोथ दिखा सकती है। तो ये एक मेन मोटिव होता है। तो आप यहाँ से देख पा रहे होंगे आप कंपनी के किसी भी प्रकार के एनुअल रिपोर्ट्स को भी डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं 2021, 20, 19, 18 ऐसे। तो यहाँ से आप सारी चीज़ें कंपनी के ग्रोथ, रेवेन्यू, मार्जिन वगैरह सारा कुछ आप क्वार्टरली, ईयरली बेसिस पे देख पा रहे होंगे। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही उस बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करिएगा। और हाँ दोस्तों, स्क्रीन पर आ रही हुई जो वीडियो मैंने आपको दिखा रखी है बिकमिंग अ बेटर इन्वेस्टर की, आप इसको ज़रूर देखिएगा ताकि आपको और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल सके किसी भी स्टॉक को पिक करने के लिए। सो जल्दी मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay safe and good bye.